Doston aaj ki is video mein hum aapko batayenge mantra device ka rd service recharge kaise karte hain. जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी mantra device का यूज़ करते हैं और आपके भी mantra device का rd service recharge ख़त्म हो चुका है लेकिन आपको recharge करना नहीं आता है, तो आप इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिए, क्योंकि आज हम आपको इस वीडियो में अपने mantra device का rd service recharge करके दिखाएंगे। तो चलिए दोस्तों, आपको बता देते हैं कैसे आपको अपने mantra device का rd service recharge करना है। आपको क्या करना होगा, सबसे पहले आपको अपने मोबाइल के गूगल में जाना है और गूगल में जाके सर्च करना है मंत्रा सर्विस। आप यहाँ पर देख लीजिए, मैंने यहाँ पे मंत्रा सर्विस सर्च कर दिया है। मंत्रा सर्विस सर्च करने के बाद यहाँ पे सबसे ऊपर एक वेबसाइट आएगी सर्विस डॉट मंत्रा। आप यहाँ पर देख लीजिए, यहाँ पे वेबसाइट आ चुकी है सर्विस डॉट मंत्रा। आपको इसी वेबसाइट पर क्लिक करना है। मैं यहाँ पे इस वेबसाइट पर क्लिक कर लेता हूँ। इस वेबसाइट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये वेबसाइट ओपन हो चुकी है। आप यहाँ पर देख लीजिए, इस प्रकार की ये इंटरफेस दिखेगा आपको इस वेबसाइट में। अब आपको यहाँ पे नीचे की तरफ जाना है। आप यहाँ पे नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पे बहुत सारे आपको नीचे ऑप्शन मिलेंगे। सबसे नीचे एक यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा मेक पेमेंट। आपको यहाँ पे मेक पेमेंट पर क्लिक करना है। मेक पेमेंट पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर पेमेंट करने के दो ऑप्शन होंगे। सबसे पहला ऑप्शन होगा rd service और दूसरा ऑप्शन होगा आरएमए। हमें यहाँ पे rd service पर क्लिक करना है। rd service पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे पेमेंट आईडी होगा। यहाँ पे हमें पेमेंट आईडी पे कुछ भी नहीं भरना है, हमें इसको खाली छोड़ देना है। इसके बाद आपको यहाँ पर ये नाम डाल देना है, अपना यहाँ पे पूरा नाम डालना है। नाम डालने के बाद आपको यहाँ पे मोबाइल नंबर डालना है। मोबाइल नंबर डालने के बाद यहाँ पे आपको अपना ईमेल आईडी डालना है। आपको यहाँ पे ईमेल आईडी डाल देना है। ईमेल आईडी डालने के बाद अब आपको यहाँ पे कंपनी नेम डालना है। कंपनी नेम में आप यहाँ पे अपने दुकान का नाम डाल सकते हैं। यहाँ पे कंपनी नाम डाल देना है। इसके बाद यहाँ पे कंपनी जीएसटी नंबर पूछ रहा है, आप यहाँ पे इसको खाली छोड़ सकते हैं। आप यहाँ पे जीएसटी वाला ऑप्शन खाली छोड़ सकते हैं, बाकी आपको सारे यहाँ पे ऑप्शन भरने हैं। तो हम यहाँ पे जीएसटी वाला खाली छोड़ देंगे। इसके बाद यहाँ पे नीचे ऑप्शन आ जाएगा एप्लीकेशन नाम। आप यहाँ पे एप्लीकेशन नाम में फिर से यहाँ पे अपना नाम डाल दीजिए, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है सीरियल नंबर। आपको यहाँ पे सीरियल नंबर डालना है। आपकी जो device है, device के नीचे तरफ आपके सात अंक के जो है सीरियल नंबर होंगे, वो सीरियल नंबर यहाँ पे डाल देना है। तो हम यहाँ पे सीरियल नंबर डाल देते हैं। सीरियल नंबर डालने के बाद हमें यहाँ पे ऐड पर क्लिक करना है। ऐड पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारा सीरियल नंबर ऐड हो चुका है। अब हमें यहाँ पे क्लोज पर क्लिक करना है। क्लोज पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए हमारा सीरियल नंबर ऐड हो चुका है। अब हमसे यहाँ पे पूछ रहा है आप कौन सा recharge करना चाहते हैं। सौ रुपये में एक साल का सब्सक्रिप्शन मिलेगा और यहाँ पे ढाई सौ रुपये में एक साल का सब्सक्रिप्शन प्लस आपकी वारंटी भी मिलेगी। तो हम यहाँ पे सिर्फ recharge करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे सौ रुपये वाले पर टिक करेंगे। इसके बाद यहाँ पर नीचे देखिए हमारा जो है अमाउंट दिखा रहा है, सौ रुपये हमारा अमाउंट है और यहाँ पे अठारह रुपये हमारी जीएसटी है। इसके बाद यहाँ पे टोटल एक सौ अठारह रुपये हैं। यहाँ पे आपकी कंट्री ऑटोमेटिक सिलेक्टेड होगी। यहाँ पर आपको अपना स्टेट सिलेक्ट करना है।
स्टेट सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे अपना जो है सिटी सिलेक्ट करना है। सिटी में आप जो है अगर विलेज में रहते हैं तो यहाँ पे अपने ज़िला का नाम सिलेक्ट कर लीजिए, अगर आप सिटी में रहते हैं तो सिटी का नाम अपना जो है सिलेक्ट कर लेना है। इसके बाद आपको यहाँ पे अपना एड्रेस डालना है। पोस्टल एड्रेस में आप जो है अपने गांव का नाम डाल दीजिए, सिर्फ एक नाम डालना है, बाकी कुछ नहीं डालना, एक नाम काफ़ी है। तो हम यहाँ पे अपने विलेज का नाम डाल देते हैं। इसके बाद यहाँ पे पे फोर पर आप जो है जिसके थ्रू अपना जो है पेमेंट करना चाहते हैं कुछ भी डाल दीजिए। आप फ़ोन पे डाल दीजिए, गूगल पे डाल दीजिए, एटीएम कार्ड डाल दीजिए, कुछ भी लिख दीजिए, इसको खाली नहीं छोड़ना है, कुछ ना कुछ लिख देना है, ठीक है। पे फोर पे आप जो है जिसके थ्रू पे करना चाहते हैं वो लिख दीजिए। इसके बाद यहाँ पे नीचे आ जाएगा रिमार्क। रिमार्क में RD सर्विस लिख दीजिए, ठीक है। RD सर्विस लिखने के बाद यहाँ पे आपको अपना पिन कोड डाल देना है। पिन कोड डालने के बाद अब आपको यहाँ पे पे नाउ पर क्लिक कर देना है। पे नाउ पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। यहाँ पर देखिए आपको पेमेंट करने के ऑप्शन आ चुके हैं। अब आप जिसके भी थ्रू पेमेंट करना चाहते हैं यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं। आपने वहाँ पर कुछ भी डाला हो उससे कोई फर्क नहीं पड़ता, आप यहाँ पे कोई भी पेमेंट जो है ऑप्शन सिलेक्ट कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे एटीएम कार्ड से recharge करना चाहते हैं तो हम यहाँ पे कार्ड वाले पे ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। कार्ड वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर देखिए हमें कार्ड की डिटेल डालने का ऑप्शन आ चुका है। अब हम यहाँ पे अपने एटीएम कार्ड की डिटेल डाल देंगे। यहाँ पे हमें अपने एटीएम कार्ड का जो है नंबर डालना है, यहाँ पे एक्सपायरी डेट डालना है और यहाँ पे सीवीवी नंबर डालना है और यहाँ पे हमें नाम डाल देना है। जो नाम हमारे एटीएम कार्ड में लिखा हुआ है वही नाम यहाँ पे डाल देना है और यहाँ पे चेक मार्क पर टिक कर देना है। तो मैंने यहाँ पे अपने एटीएम कार्ड की सारी डिटेल डाल दिया है। अब हमें यहाँ पे प्रोसीड पर क्लिक कर देना है। प्रोसीड पर क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ ऐसे इंटरफेस आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए हमारे बैंक अकाउंट में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी जाएगी, हमें उस ओटीपी को यहाँ पे डालना होगा। हमारे बैंक में जो भी मोबाइल नंबर लिंक है उस मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी आ चुकी है, हम यहाँ पे वो ओटीपी डाल देते हैं। ओटीपी डालने के बाद हमें यहाँ पे सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद यहाँ पे थोड़ा सा लोडिंग लेगा। लोडिंग लेने के बाद यहाँ पे पेमेंट हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पे हमारे अकाउंट से एक सौ अठारह रुपये कट चुके हैं। यहाँ पे पेमेंट सक्सेसफुल हो चुका है और यहाँ पे थोड़ा सा आपको वेट करना है, आपका recharge भी हो जाएगा। यहाँ पर देखिए यहाँ पे हमारा जो है RD service recharge हो चुका है और यहाँ पर देखिए कब तक ये RD सर्विस वैलिड है, यहाँ पर डेट लिखा हुआ है। आप यहाँ पे इसकी रिसिप्ट यहाँ पे डाउनलोड भी कर सकते हैं। आप यहाँ पर देख सकते हैं मैंने यहाँ पे अपने mantra Device की RD सर्विस का recharge कर लिया है। आप भी इसी प्रकार से अपने mantra Device का recharge कर सकते हैं।